दोस्तों हर्ताल किशी भी देश की अर्थ वेवस्ता के लिए बहुत जादा हानिकारक होती है जिस देश में काम कर रहा मजदूर खुश नहीं होता उस देश की अर्थ वेवस्ता कभी मजबूत नहीं हो सकती पर शायद आप मानो इतिहास की संख्या या पैसो के मामले में हुई सबसे बड़ी हर्तालों के बारे में नहीं जानते तो आज दोस्तों यूनिवर्स आडवेंचर आपको बताएगा कि वो कौनसी ऐसी हर्ताले थी जिने मानो इतिहास में घटित हुई सबसे बड़ी हर्तालों में शामिल किया गया है नमबर फाइव 1926 जर्नल स्ट्राइक इन यूनाइटेट किंग्डम 1926 में यूके में कोईला खान मजदूरों द्वारा दी गई हर्ताल को इस दुनिया के सबसे बड़ी हर्तालों में शामिल किया जाता है इस हर्ताल में 12 लाग कोईला खान मजदूर सरकार गवारा मजदूरी कम करने के विरोध में हर्ताल कर रहे थे PUC यानि की ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस जो कि एक लेबर पार्टी थी वो मजदूरों की तरफ से इस हर्ताल की अगवाई कर रही थी पर सरकार को पूरी उमीद थी कि मजदूर हर्ताल पे जा सकते हैं इसलिए विरोध रोकने के लिए सरकार पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरी थी 3 माई 1926 से लेकर 12 माई 1926 तक 9 दिन तक चले इस हर्ताल में मजदूरों के हाँ छोटी मोटी हिंसा की सिवाए कुछ भी नहीं लगा तथा ये हर्ताल पूरी तरह से नाकाम रही इस हर्ताल को दुनिया भर में ब्रिलियंट फेलर इस नाम से जाना गया इसके बाद TUC के नेता का कहना था हाला कि हम हार गए पर जिस तरह से इतनी भारी संख्या में मजदूर इकठा हुए थे मजदूरों को उनकी ताकत का अंदाजा हो गया है 1934 टेक्स्टाइल वर्कर्स स्ट्राइक 1934 में अमेरिका के प्रेसिडेंट फ्रैंक्लीन दर रूजवेल्ड ने नीरा यानी की नेशनल इंडस्ट्रियल रिकवरी एक्ट के तहत टेक्स्टाइल वर्कर्स के काम करने के घंटे हपते में 60 से लेकर 40 कर दिये पर मील मालिकों ने मजदूर जितने माल का 60 घंटों में उत्पादन करते थे उतने ही माल का उत्पादन 40 घंटों में करने की सकती करने लगे इसी वज़ा से मजदूरों की हालत बत से बहतर होती चली गई आगे जाकि मजदूरों की संघटना 15,000 से लेकर धाईला कितनी बड़ी हो गई 1934 में इस संघटना ने तीन मांगे मील मालिकों के सामने रखी पहली हमारी यूनियन को पहचान मिले दूसरी काम करने के घंटे 40 से लेके हफते में 30 घंटे कर दिये जाए और तीसरी हर मजदूर को कम से कम निश्चित मजदूरी तैंकी जाए इन सब मांगों को मानने से जब मील मालिकों ने इंकार कर दिया तो करीब 4 लाख मजदूर हर्ताल पर चले गए परिडाम ये हुआ कि अमेरिका की शाट प्रचसर से भी ज़्यादा टेक्स्टाइल इंडस्ट्री पूरी तरह से बंध हो गई प्रेशिडेंट ने जब मजदूरों की बात सुनने के लिए समिती अस्थापित की तब जाके मजदूरों ने काम शुरू कर दिया इतना होने की बावजूद मजदूरों के हाथ कुछ खास नहीं आ पाया 1969 में अमेरिका की स्टील कमपनिया मुनाफ़ा कमाने के मामले में उफान पे थी यूनाइटेड स्टील वर्कर्स यूनियन जीने यूएस डबलू भी कहा जाता है मजदूरों की इस संघटना का कहना था कि मजदूरों का वेतन बढ़ा कर इस फायदे का एक हिस्ता उन्हें भी दिया जाना चाहिए पर स्टील कमपनी के मालिकों की कुछ शर्ते थी जीने यूएस डबलू ने मानने से इनकार कर दिया जैसे ही कॉंट्रेक्ट समाप्थ हो गया पांच लाख मजदूरों ने हर्ताल शुरू कर दी दोनों ही पच्छों ने अपनी अपनी तरफ से समझाते करने की कोशिश की पर सब कुछ नाकाम रहा अमेरिका की वाइस ब्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सवन ने इस मामले में दखल देते हुए एक अच्छा समझाता दोनों पच्छों के सामने रख दिया जिसमें घंटे की मजदूरी में 7 सेंट की बढ़ोतरी, पेंसन की तरदूद और भी कई हेल्थ बेनिफिट सामिल थे एक महिने की हर्ताल के बाद आखिरकार ये समझाता दोनों पच्छों ने मंजूर कर लिया जिसकी वज़े से अमेरिका की सबसे बड़ी हर्ताल का आंथ हो सका नमबर टू, 1974 रेलवे स्ट्राइक इंडिया आठ मई 1994 में 17 लाग से भी जादा भारतिय रेलवे कर्मचारी हर्ताल पर चले गए उनका कहना था कि काम करने का समय 8 घंटे से जादा ना हो तथा उनके वेतन में बढ़ोत्री की जाए हाला कि भारत स्वतंत्र होने के बाद उनके वेतन में समय समय पर बढ़ोत्री की गई थी पर वेतन बढ़ाने और काम करने की वेवस्था अंग्रेजों की जमाने की हुआ करती थी इसी वेवस्था को बदलने के लिए 70 प्रत्सत से भी जादा रेल कर्मचारी हर्ताल कर रहे थे पर सरकार ने उनकी ये मांगे ठुकरा दी हजारों लोगों को जेल में डाल दिया गया तथा कई लोगों को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा बिगरते हालात को देख ये हर्ताल 27 मई 1974 को पीछे ले ली गई 20 दिन तक चली ये हर्ताल पूरी तरह से नाकाम हो गई संख्या के हिसाब से देखा जाए तो ये उस वक्त की सबसे बड़ी हर्तालों में से एक थी नमबर वन इंडियन जर्नल स्ट्राइक ऑफ 2016 2 सितंबर 2016 को भारत में 15 करोण से ज़्यादा पब्लिक सेक्टर में काम करने वाले मजदूरों ने 24 घंटों के लिए देश व्यापी हर्ताल की प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के पब्लिक सेक्टर के नीजी करन तथा और भी कई पॉलिशिष के विरोध में ये हर्ताल की गई थी जिसमें पब्लिक सेक्टर में काम कर रहे मजदूरों का नियुमतम व्यतन 15 हजार हो ये मांग शामिल थी 24 घंटे तक चले इस हर्ताल ने भारती अर्थ विवस्ता का करीब 800 करोन रुपए का नुक्सान कर दिया दुनिया में ऐसा पहली बार हुआ था कि 15 करोन से भी जादा लोग एक हर्ताल में शामिल हो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करना न भूले और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं वो मुझे कमेंट में जरूर बताएं फिर मिलूँगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार